Guys welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊंगा और गाइस आप लोगों का एक डाउट भी क्लियर कर दूंगा कि गाइस आप लोग बहुत सारे लोग का क्वेश्चन है कि गाइस मोबाइल से कैसे ड्रॉ करें। अरे गाइस मोबाइल से पोर्ट्रेट को ड्रॉ करें तो बहुत ही हार्ड है, हो ही नहीं पा रहा है। पर गाइस ये ऐसा बात नहीं है। गाइस मैं आप लोगों को आज सिर्फ मोबाइल का यूज़ करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे पोर्ट्रेट ड्रॉ किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, सो गाइस आप लोगों को grid मेथड का यूज़ करके करना है। आप लोगों में से बहुत ही है जो जानते हैं grid मेथड क्या है, पर गाइस आप लोग यूज़ नहीं करते हो सही प्रोसेस में, इसलिए गाइस आप लोगों का जो ड्राइंग है वो ख़राब हो जाता है और एक्यूरेट नहीं आता है। सो गाइस वो डाउट आज मैं आप लोगों को क्लियर करूंगा और गाइस आप लोगों को मैं बताऊंगा कि कैसे आप एक्यूरेट आउटलाइन को ड्रॉ करें। आउटलाइन तो गाइस इसमें नहीं दूंगा, आउटलाइन नेक्स्ट वाला वीडियो में आप लोगों को पूरा डिटेल में दूंगा कि आउटलाइन कैसे ड्रॉ करें grid पे। आज इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा कि grid को कैसे कैलकुलेट करें कि गाइस हाँ grid इक्वल आया है, मेरा फ़ोटो का हिसाब से grid एकदम एक्यूरेट है। So guys let's start our video. और गाइस मैं बताना चाहता हूँ कि गाइस अगर आप लोग फ़ोटो के grid का हेल्प करके अगर करोगे, अगर इक्वल नहीं आएगा तब आप लोगों का ड्राइंग एक्यूरेट नहीं आएगा गाइस। सो गाइस बिना स्किप किए आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखो, आप लोग ज़रूर आप लोग ज़रूर ये पोर्ट्रेट, किसी का भी पोर्ट्रेट कंप्लीट कर सकते हो गाइस, गारंटी है। सिर्फ गाइस ये मेथड यूज़ करो और कंप्लीट हो जाएगा। और सारा भी मेथड है वो गाइस मैं लेटर जो वीडियोस आएगा उसको उसमें मैं दे दूंगा। So guys let's start our video. So guys पहले ही ले लो आपका पेपर। गाइस मेरा पेपर जो है वो गाइस है ए फोर शीट है। गाइस ए फोर शीट एक मैं यूज़ कर रहा हूँ ivory A four sheet. So guys length और ब्रेथ को पहले आप लोग मेजर कर लो। गाइस देखो मेरा लेंथ है thirty centimetre, three zero thirty centimetre है मेरा लेंथ। और मेरा ब्रेथ अभी मैं देखता हूँ कितना है मेरा ब्रेथ।
और गाइस मेरा जो ब्रेथ है वो है गाइस 21 सेंटीमीटर। गाइस अब आप लोग लिख लो एक नॉर्मल पेपर पे। देखो गाइस मैं पेपर ले लिया हूँ, एक बार और से और एक बार गाइस मैं मेजर कर लेता हूँ। मेजर हो गया है। अब गाइस देखो पहले आप लोग डायग्राम बनाओ। Guys diagram is very very important for understanding. देखो गाइस ए फोर शीट का मैं डायग्राम बना लिया हूँ। अब गाइस मैं लिख लेता हूँ। देखो गाइस मेरा जो लेंथ था वो था थर्टी सेंटीमीटर और मेरा जो ब्रेथ है गाइस वो है twenty eight centimetre, sorry twenty one centimetre. So guys अभी मैं आ गया हूँ स्क्रीन पे और गाइस मैं अभी प्ले स्टोर पे सर्च कर लिया हूँ ड्राइंग grid मेकर। गाइस इस ऐप को ही आप लोगों को ले लेना है। गाइस अभी देखो मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को दिखा रहा हूँ। गाइस अभी गाइस आप लोगों को ले लेना है, चूज़ कर लेना है जो फ़ोटो। गाइस मैं विराट कोहली का फ़ोटो यूज़ करूँगा। सो गाइस मैं सिलेक्ट कर लिया हूँ। अब गाइस देखो पहले ही आप लोगों को नॉर्मल सा है एक grid दिखाई दे जाएगा। वो लोग ही बाय डिफ़ॉल्ट फाइव रोज़ और फाइव कॉलम्स का कर दिया है। गाइस देखो ये है पहला जो दिया वो था कॉलम का और फिर था रो, रो कॉलम वही। और गाइस ये है कलर का, पिछले वाला जो वो था गाइस लाइन का। लाइन का स्ट्रोक कितना मोटा होगा, अगर आप लोग एट दोगे तो बहुत ही मोटा हो जाएगा, ज़ीरो दोगे तो बहुत ही पतला हो जाएगा। और गाइस उधर देखो बी डब्ल्यू लिखा हुआ है, वो गाइस है black and white, S Q मतलब स्क्वायर, डी आई डायगोनली भी आप लोगों को दे देगा और एल ए मतलब लेटरल। सो गाइस अभी दे देता हूँ कितना रोज़ मुझे लगेगा। गाइस देखो एट रोज़ मुझे लगेगा क्योंकि मैं कैलकुलेट कर लिया हूँ कि मेरा कैसा होगा। आप लोगों को मैं नहीं दिखाया हूँ, आप लोग ध्यान से अभी ये स्टेप फॉलो करो, फिर गाइस नेक्स्ट में अभी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। देखो गाइस grid हो गया है कंप्लीट। अभी गाइस इसको सेव कर देता हूँ। सो गाइस अभी फिर से मैं आ जाता हूँ पेपर पे कैलकुलेट करने के लिए। गाइस देखो पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ नहीं दिखाया हूँ। गाइस मेरा जो ड्राइंग का पिक्चर है रेफरेंस, उसका मैं रेशियो निकाल दिया हूँ नॉर्मल फ़ोटो से, वो है थ्री इस टू फोर। देखो guys three is to four मतलब जो लेंथ होगा वो होगा, सॉरी जो ब्रेथ होगा वो होगा थ्री और लेंथ होगा फोर।
अभी गाइस कैलकुलेट करना है ए फोर साइज़ का पेपर से। गाइस मुझे ए फोर साइज़ का पेपर में थ्री इस टू फोर का रेशियो ही निकालना है। सो गाइस सिंपल है, बहुत ही इजी है। गाइस देखो विथ है थ्री इंटू सेवन अगर करोगे तब तो ट्वेंटी वन आ ही जाएगा। तो गाइस ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन मैच हो गया। अब गाइस देखो लेंथ का, गाइस लेंथ का भी वैसा ही इंटू सेवन करना है। सो गाइस जो आप लेंथ पे करोगे उतना ही आप लोग ब्रेथ पे करो मल्टीप्लाई। सो गाइस देखो ट्वेंटी एट हुआ है। सो गाइस आप लोगों को कितना माइनस करना है, सिंपल सा लॉजिक है, टू माइनस करो तो ट्वेंटी एट आ जाएगा। तो पेपर से आप लोगों को टू सेंटीमीटर सिर्फ कट ऑफ कर देना है। देखो मैं अभी फाइनल का डायग्राम कर दे रहा हूँ। देखो गाइस फाइनल जो ए फोर शीट दिखेगा वो दिखेगा ऐसा, कुछ ऐसा दिखेगा, जिसका गाइस विथ होगा 21 सेंटीमीटर और लेंथ होगा गाइस 28 सेंटीमीटर, जिसमें मैं या फिर आप लोग कह सकते हो, आप लोग जब प्रैक्टिस करोगे तब आप लोग यही रूल्स एक बार फॉलो करो। मैं इसका दूसरा भी वीडियो करूँगा। तो ऐसे ही गाइस आप लोगों को कर देना है। अभी गाइस मैं जो फाइनल पेपर हो है उस पर मैं कट ऑफ कर दिया हूँ। अभी गाइस मैं लंबा एक स्केल लिया हूँ, अभी मैं मेजर करूँगा और मैं देखो गाइस जो लाइंस था वो था गाइस एट कॉलम्स, मतलब guys seven lines. So guys calculate करो कितना सेंटीमीटर का गाइस आप लोगों का डिस्टेंस रहेगा। गाइस देखो ये है कट ऑफ होगा ये। अब गाइस देखो आप लोगों को डिस्टेंस मेजर करना है। एक, एक जो कॉलम है उसका गाइस जो ऊपर का डिस्टेंस होगा वो होगा इंटू थ्री हुआ है। सो गाइस थ्री सेंटीमीटर का ही डिस्टेंस रहेगा। सो गाइस थ्री सेंटीमीटर का डिस्टेंस करो और गाइस आप लोग सीधा थ्री सेंटीमीटर करते करते सेवन लाइंस कर दो। सो गाइस एट कॉलम्स हो जाएगा ऐसे देखो। और जो आप लोगों का ये मैं विथ बोला और जो लेंथ वो ट्वेंटी एट है, सो फोर सेंटीमीटर से कर दो, सेवन लाइंस हो जाएगा। सो गाइस ऐसे करो और गाइस जो फाइनल रिजल्ट आएगा आप लोग कर लोगे पूरा कंप्लीट। गाइस देखो ऐसा आएगा पूरा, आप लोग देखोगे तो पूरा एकदम एक्यूरेट आएगा। जो ड्राइंग का है उससे मैं अभी साइड पे स्क्रीन पे दिया हुआ आप लोग देख पा रहे होंगे, पूरा एक्यूरेट लाइंस है। यही लाइंस आप लोगों का ड्राइंग करने में हेल्प करेगा।
सो गाइस I hope आप लोग भी मेरे तरह इस ड्राइंग को करोगे घर पे और गाइस ऐसे ही मेथड को आप लोग यूज़ करोगे I guess. So guys आप लोग भी ये मेथड को यूज़ करो और गाइस आप लोगों का जो रिज़ल्ट मिलेगा वो बहुत ही कमाल का मिलेगा। कैसे आउटलाइन करते हैं वो लास्ट में मैं नेक्स्ट वाला वीडियो में जो कल आएगा उसमें मैं दे दूंगा। सो गाइस I hope आप लोग ये करोगे घर पे प्रैक्टिस। I hope guys आप लोगों को इसमें से कुछ आ, सीख मिला होगा और आप लोग कुछ अंडरस्टैंड करो करे होंगे। सो, अगर करे हैं तो please like and support us. So मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.